नमस्कार दोस्तों, नीम का एक प्राकृतिक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन नीम नाम सुनकर ही हमारे मुंह में कड़वेपन का एहसास होने लगता है। जैसे एक कहावत है कि सच्ची बात हमेशा ही कड़वी होती है, उसी प्रकार नीम भी कड़वापन लिए आपकी बीमारियों को सच्ची तरह दूर करने में सहायक होता है। नीम के कई फायदे होते हैं। नीम की टहनी के दातुन आपके दांतों का देखभाल तो करते ही हैं, पर अब यदि आप नीम की चाय या फिर नीम का काढ़ा बनाकर पिए तो आपका स्वास्थ्य और भी ज़्यादा निखर सकता है। नीम की चाय से बैक्टीरिया और वायरस का नाश होता है, क्योंकि ये शरीर में बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में असरदायक है। यह आपके शरीर की बीमारियों को जड़ से निकालने में मदद करता है। आइए जानते हैं नीम की चाय से होने वाले कुछ फायदों के बारे में। सांसों की बदबू दूर करें। यदि आपको सांसों में से बदबू आने की समस्या है तो नीम की चाय से आपकी यह समस्या दूर हो सकती है। नीम दांतों को सड़न से भी बचाती है। कब्ज से छुटकारा। यदि आपको हमेशा कब्ज की समस्या है तो आप नीम से बनी हुई चाय पी सकते हैं। यह आपकी पाचन क्रिया को दुरुस्त करके आपकी कब्ज की समस्या को दूर करता है। खून साफ करने में सहायक। यदि हमारे शरीर का खून साफ रहता है तो हम निरोगी रहते हैं। नीम को खून साफ करने में महारत हासिल है। नीम की चाय बड़ी बड़ी बीमारियों जैसे निमोनिया, मलेरिया, मधुमेह, उच्च रक्तचाप और दिल के रोग से बचाती है। नीम की चाय बनाने की विधि। आपकी ज़रूरत के मुताबिक पानी उबाल लें। एक कप में मुट्ठी भर नीम की पत्तियां डालें और ऊपर से उबला पानी डालें। नीम की पत्तियों को पानी में पाँच से सात मिनट तक भिगोए रखने के बाद पत्तियों को छान लें। फिर कप के पानी में शहद या नींबू का रस मिक्स करें। आप चाहे तो नीम की पत्तियों के अलावा नीम की पत्तियों का पाउडर भी डाल सकते हैं। नीम की चाय का कुछ साइड इफ़ेक्ट। वैसे तो नीम की चाय स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है, पर इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। यदि कोई महिला गर्भवती है या फिर गर्भवती होने वाली है तो उन्हें इस चाय का सेवन नहीं करना चाहिए। यह चाय आपका गर्भपात कर सकती है। नीम की चाय केवल दो कप ही पीनी चाहिए, क्योंकि यह बहुत तेज होती है, इसीलिए इसे ज़्यादा पीने से आपको उल्टी जैसा महसूस हो सकता है। नीम की चाय रोज़ न पिए। तो दोस्तों, इस तरह की और हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।